Hello everyone, this is Zero Chemistry. I hope आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज हम यहाँ पर नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम आपको देखने को मिल रहा होगा Electrochemistry. Electrochemistry आपके पास Class-12th में chemistry का सेकेंड चैप्टर है। इससे पहला वाला चैप्टर जो है उसका नाम है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन वाला यहाँ पर मैंने अभी लेक्चर अपलोड नहीं किए हुए हैं। जब हम यहाँ पर Electrochemistry कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद मैं सॉल्यूशन वाले चैप्टर के लेक्चर्स भी यहाँ पर यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो बने रहिए यहाँ पर, चाहे आप यहाँ पर UK BOAR से हो, चाहे आप CBSE BOAR से हो, चाहे आप यहाँ पर आईएससी BOAR से हो, सभी के पास ये कॉमन सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है। तो शुरू कर लेते हैं आज इंट्रोडक्शन वाला पार्ट Electrochemistry का। तो अगर हम बात करें यहाँ पर Electrochemistry की, तो Electrochemistry में हम पढ़ते क्या हैं, Electrochemistry में हम क्या चीजें डिस्कस करते हैं? तो Electrochemistry में हम पढ़ते हैं energy का इंटरकन्वर्जन। किसका इंटरकन्वर्जन पढ़ते हैं? energy का यहाँ पर इंटरकन्वर्जन पढ़ा जाता है। और कौन सी energy की हम बात करने वाले हैं, आपको दो तरीके की energy देखने को मिलेगी। एक energy को आप बोलोगे इलेक्ट्रिकल energy. एक टाइप की energy आपको कैसे दिखेगी? इलेक्ट्रिकल energy दिखेगी। और सेकेंड टाइप ऑफ energy आप यहां पर देखने वाले हैं केमिकल energy. केमिकल energy, ठीक है। यहां पर दो तरीके के energy आपको डिस्कस करनी है, इलेक्ट्रिकल energy और सेकेंड वन इज केमिकल energy. और इन्हीं energy के बीच में हमको इंटर कन्वर्जन पढ़ना है। इनके बीच में क्या पढ़ना है? इंटर कन्वर्जन पढ़ना है। यानी कि हमको यहां पर पढ़ना है इलेक्ट्रिकल energy से केमिकल energy में कैसे चेंज होता है और केमिकल energy से इलेक्ट्रिकल energy में कैसे चेंज होता है। इस चीज के बारे में हमको यहां पर पढ़ना है, डिस्कस करना है, स्टडी करनी है। इसी को हमको पढ़ना है किसमें? Electrochemistry में। तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, it deals with study of interconversion of chemical energy to electrical energy और electrical energy to chemical energy. वही बात हो रही है कि इलेक्ट्रिकल energy से केमिकल energy में इंटरकन्वर्जन देखना है या फिर केमिकल energy का इलेक्ट्रिकल energy में इंटरकन्वर्जन देखना है। आई होप ये चीज आपको समझ में आ रही होगी। आगे बढ़े अगर यहाँ पर, इसमें और क्या-क्या चीजें, कुछ टर्म्स हमको देखने को मिलेंगे। जैसे हमको एक टर्म देखने को मिलेगा जिस पर पूरा का पूरा चैप्टर यहां पर बेस्ड होने वाला है। वो टर्म आपके पास रहेगा Cell. वो टर्म क्या है? Cell है। Cell आपने और जगह भी देखे होंगे, हम बायो में पढ़ते हैं Cell, ठीक है। लेकिन यहां पर Cell का मतलब कुछ और होता है। यहां पर Cell क्या है? एक डिवाइस है। Cell क्या है? एक डिवाइस है। हमने अभी क्या बात करी थी, हमने बोला हम इंटर कन्वर्जन पढ़ने वाले हैं किस चीज का? इलेक्ट्रिकल energy का केमिकल energy में और केमिकल energy का इलेक्ट्रिकल energy में। तो वो डिवाइस जो ये इंटर कन्वर्जन करवाएगा, ठीक है, Cell क्या होने वाला है? Cell वो डिवाइस रहेगा जो ये इंटर कन्वर्जन करवाने वाला है किसके बीच में? इलेक्ट्रिकल energy का केमिकल energy के बीच में। आई होप ये चीज आप समझ पा रहे होंगे। जो energy का इंटर कन्वर्जन होने वाला है वो करवाने वाला डिवाइस कौन है? वो डिवाइस है Cell. आई होप ये चीज आप समझ पा रहे होंगे। तो a device which converts chemical energy to electrical energy या फिर electrical energy to chemical energy, आई होप ये चीज आप समझ पा रहे होंगे कि Cell क्या होता है। ठीक है, हमने बोला दो तरीके की energy की बात हम करने वाले हैं। एक टाइप की energy होगी केमिकल energy, एक टाइप की energy होगी इलेक्ट्रिकल energy. उन दोनों के बीच में इंटर कन्वर्जन होने वाला है। उसकी स्टडी हम किस में करेंगे? Electrochemistry में करेंगे। और जो डिवाइस ये इंटर कन्वर्जन करवाने वाला है उस डिवाइस को क्या बोलने वाले हैं हम? Cell बोलने वाले हैं। ये चीज आप समझ पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखो, हमने Cell की जब बात करी तो <coughs> क्या हो रहा है यहाँ पर? केमिकल energy इलेक्ट्रिकल energy में चेंज हो रहा है, इलेक्ट्रिकल energy केमिकल energy में चेंज करता है, तो उस डिवाइस को Cell कह रहे हैं। Cell में क्या-क्या चीजें होती है, तो Cell में सबसे पहली चीज आपको नोट करनी है। देखो, अगर आप इस चीज को पढ़ रहे हैं तो आपको यहाँ पर नोट्स तैयार करने हैं, एक कॉपी और पेन लेके बैठना है। अगर आप ऑफलाइन क्लासेस में हैं तो ये तो मैं आपको ऑफलाइन क्लासेस में लिखवा देता हूँ। अगर आप ऑनलाइन, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, आप सिर्फ यहाँ पर ऑनलाइन क्लास से पढ़ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, एक कॉपी और पेन लेकर बैठना है और जो जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ वो सब एक तरफ से नोट डाउन करते जाना है। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। तो चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं Cell के बारे में। हमने बोला Cell में क्या हो रहा होता है, Cell में एक रिडॉक्स रिएक्शन हो रही होती है। Cell में क्या हो रहा होता है, ये पॉइंट नोट, नोट डाउन करने हैं तुम्हें। Cell में क्या हो रहा होता है, यहां पर रिडॉक्स रिएक्शन हो रही होती है। रिडॉक्स रिएक्शन का मतलब आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा कि रिएक्शन नाम की कोई चीज होती है, ऑक्सीडेशन नाम की कोई चीज होती है। तो एक रिएक्शन होती है जिसमें रिडक्शन होता है, एक रिएक्शन होती है जिसमें ऑक्सीडेशन होता है। यहां पर जब हम बात करने वाले हैं Cell के अंदर दोनों तरह की रिएक्शन हो रही होती है, तो जहां पर दोनों तरीके की रिएक्शन एक ही रिएक्शन के अंदर होती है, उस तरीके की रिएक्शन को क्या कहा जाता है, रिडॉक्स रिएक्शन कहा जाता है। यानी कि रिडक्शन भी हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है, साथ ही साथ ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। क्या इतनी बात तुमको सुनाई दे रही है, क्या इतनी बात समझ में आ रही है? रिडक्शन भी हो रहा है और ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। इस तरीके की जो भी रिएक्शन होती है उसको क्या कहा जाता है, रिडॉक्स रिएक्शन कहा जाता है। आई होप ये आप समझ पा रहे होंगे। आगे बात करें यहां पर <coughs> नेक्स्ट पॉइंट की, the cell consist of two half cells, और उन Cell हाफ cells को क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रोड्स कहा जाता है। हाफ Cell यानी कि क्या मतलब, इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे अभी आने वाले वक्त में कि ये हाफ Cell किस तरीके से हम बात कर रहे हैं। तो यहां पर हमने बोला कि एक जगह पर रिडक्शन हो रहा है, एक जगह पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक है, उसी में रिडॉक्स रिएक्शन में ही रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है, मतलब Cell के अंदर ही रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है, यानी कि रिडक्शन भी हो रहा है और यहाँ पर ऑक्सीडेशन भी हो रहा है। तो ये कहां पर होता है, ये टू हाफ cells में होता है। हम बोल रहे हैं Cell, हमने बोला Cell, तो Cell किस किस चीज से मिलकर बना होता है, Cell बना होता है तुम्हारे पास half cell plus half cell से, ठीक है। Cell किससे बना होता है, हाफ Cell और हाफ Cell से मिलकर क्या बना होता है, Cell बना हुआ होता है। तो यहां पर बात करने वाले हैं उन हाफ cells को ही क्या कहा जाता है, उन हाफ cells को ही इलेक्ट्रोड कहा जाता है। अभी हम इनका कंस्ट्रक्शन भी देखेंगे कैसे ये इलेक्ट्रोड्स होते हैं, कैसे हाफ cells होते हैं। अभी जस्ट एक आइडिया हम यहां पर ले रहे हैं। आगे बात करें, हमने बात करी हाफ Cell। हाफ Cell जिस पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, हमने बोला ऑक्सीडेशन होने वाला है, हमने बोला रिडक्शन होने वाला है, हमने बोला हाफ सेल्स है। अब जिस हाफ सेल पर ऑक्सीडेशन होता है उस हाफ सेल को एनोड कहा जाएगा, ये नोट करके लिख लेना, ठीक है। ये क्या बात हो रही है यहां पर? यहां पर बात हो रही है कि जिस भी हाफ सेल पर ऑक्सीडेशन होने वाला है उसको हमेशा क्या कहेंगे? उसको हम एनोड कहने वाले हैं। ये पॉइंट नोट करके लिखना है आपको कि जिस भी हाफ सेल पर ऑक्सीडेशन होता है उस, उसको हम हमेशा क्या बोलेंगे? एनोड बोलेंगे। स्टार मार्क कर लेना। और जिस हाफ सेल पर रिडक्शन होता है, जिस हाफ सेल पर रिडक्शन होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कैथोड कहा जाता है। ये पॉइंट भी आपको नोट करके लिखना है, ठीक है। ये चीजें हमेशा याद रखनी है। जिस पर ऑक्सीडेशन होगा, जिस भी हाफ सेल पर ऑक्सीडेशन होगा उसको एनोड बोलने वाले हैं, और जिस भी हाफ सेल पर यहां पर क्या होगा, रिडक्शन होगा, उसको क्या बोलने वाले हैं? उसको कैथोड बोलने वाले हैं। और ये हमेशा याद रखना है, हमारे बहुत काम की चीज है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सेल के बारे में हमने इतना पढ़ा। अगर हम बात करें यहां पर जो सेल होते हैं, सेल में हमें ज्यादा आगे क्या पढ़ना है, यहां पर सेल जो होते हैं दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के सेल होते हैं? दो टाइप के सेल होते हैं, जिनमें से पहला टाइप आपको क्या देखने को मिलेगा, फर्स्ट टाइप ऑफ सेल, उनको कहा जाता है electrochemical cell. यहां पर से भी आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है, एक नंबर का फिल इन द ब्लैंक्स पूछा जाता है। कभी-कभी यहां पर आपके पास एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाता है एक नंबर का, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Electrochemical cell, यहां पर सेल का पहला टाइप हमको ध्यान में रखना है। सेल कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं। उनमें से पहला टाइप क्या है? Electrochemical cell है। इसके बारे में अगर हम यहां पर डिस्कस करना चाहें तो ये काम क्या करता है? तो ये कन्वर्ट करता है केमिकल energy को किसमें? इलेक्ट्रिकल energy में। Electrochemical cell का काम क्या है? केमिकल energy को इलेक्ट्रिकल energy में कन्वर्ट करने का काम है। स्टार मार्क कर लेना, एक नंबर का यहां पर क्वेश्चन पूछा जाता है आपके पास एग्जाम में, ठीक है। तो पहला पॉइंट आपको ये ध्यान में रखना है। इसमें बात की जाए इसका जो एनोड होता है, मैंने आपसे क्या कहा, एनोड पे कौन सी रिएक्शन हो रही होती है, ऑक्सीडेशन या फिर रिडक्शन रिएक्शन होती है। कौन सी रिएक्शन होती है? आपको पता है ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है। कौन सी रिएक्शन होती है? ऑक्सीडेशन। तो जिस भी हाफ सेल पर यहां पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होती है, उसको हम एनोड बोलते हैं। और electrochemical cell में जो एनोड होता है, electrochemical cell में जो एनोड होता है उस पर कैसा चार्ज होता है? उस पर यहां पर निगेटिव चार्ज होता है। कैसा चार्ज होता है? निगेटिव चार्ज होता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जो electrochemical cell होता है उसमें जो एनोड होता है उस पर निगेटिव चार्ज होता है, यह भी आपको याद रखने वाली बात है। नेक्स्ट बात करें यहां पर, जब यहां पर एनोड पे निगेटिव चार्ज होगा तो कैथोड पर कैसा चार्ज होगा? पॉजिटिव चार्ज होता है। कैथोड पे कैसा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है। किसकी बात कर रहे हैं यहां पर?
Electrochemical cell की बात कर रहे हैं। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? Electrochemical cell की बात कर रहे हैं। क्या मैंने आपको बताया कि जिस भी इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन होता है उस इलेक्ट्रोड को क्या कहा जाता है, उस हाफ Cell को क्या कहा जाता है? कैथोड कहा जाता है। ठीक है, इतनी चीजें मुझे लगता है आप लोग याद रख पाएंगे। ठीक है, ये किसकी बात करी हमने? ये electrochemical cell की बात करी है। किसकी बात करी है? Electrochemical cell की बात करी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, next type of cell हमको जो देखना है कौन सा होता है, वो होता है आपके पास electrolytic cell. Second type of cell क्या होता है? Electrolytic cell होता है। ये काम क्या करता है, इसका काम ध्यान में रखना है, इसका वर्क फंक्शन ध्यान में रखना है। इसका काम क्या है? ये कन्वर्ट करता है किस चीज को? इलेक्ट्रिकल energy को। किस में कन्वर्ट करता है? केमिकल energy में कन्वर्ट करता है। किस में कन्वर्ट करता है? केमिकल energy में कन्वर्ट करता है। इसका अपोजिट क्या था? इसका अपोजिट था हमारे पास electrochemical cell. वो क्या करता था? केमिकल energy को इलेक्ट्रिकल energy में कन्वर्ट करता था। लेकिन electrolytic cell की जब बात होगी, electrolytic cell क्या करता है? इलेक्ट्रिकल energy को कन्वर्ट करता है केमिकल energy में। I hope ये चीज आप लोग समझ पा रहे होंगे। ये आपको याद भी रखना है, नोट डाउन भी यहां पर आपको कॉपी में करना है। नेक्स्ट बात करें यहां पर नेक्स्ट पॉइंट की। इसमें <clears throat> मैंने तुमको बताया कि ऑक्सीडेशन जहां पर भी होगा उसको क्या बोलेंगे? एनोड बोलेंगे। लेकिन इसका जो एनोड होता है वो कैसा होता है? इसका एनोड होता है यहां पर पॉजिटिव। इसका एनोड कैसा होता है? पॉजिटिव यहां पर रहता है। लेकिन जब हमने electrochemical cell पढ़ा था उसका एनोड कैसा होता था? उसका एनोड निगेटिव होता था। तो ये बात भी आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें यहां पर कैथोड। मैंने बोला कैथोड किसको बोलेंगे? जिस पर रिडक्शन होगा। और electrolytic cell का कैथोड कैसा होता है? Electrolytic cell का कैथोड कैसा होता है? उसका कैथोड होता है निगेटिव। और ये तीनों पॉइंट आपको यहां पर ध्यान रखने हैं, किसके लिए? Electrolytic cell के लिए। डिटेल में हमको अच्छे से इसको डिस्कस करना है, लेकिन यहां पर जो एक एक पॉइंट के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं एग्जाम में वो हमने यहां पर डिस्कस किए। अभी इनको हमको पूरे चैप्टर में, क्योंकि हमको पूरा चैप्टर में पढ़ना क्या है, हमको यहाँ पर electrochemical cell पढ़ना है, different type of electrochemical cell पढ़ने हैं, उसमें आने वाली जो यहाँ पर इक्वेशंस है वो सब चीजें पढ़नी है, Cell रिएक्शंस पढ़नी है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर electrolytic cell भी हमारे पास है, इसमें भी हमको बहुत डिटेल में सारी चीजें पढ़नी है। अभी हम एक जनरल सा आइडिया ले रहे हैं और जनरल से जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो चीजें यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात जब हम यहाँ पर करने वाले हैं electrochemical cell की, जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर कुछ टर्म्स यूज होने वाले हैं। Electrochemical cell की जब हम बात करेंगे तो उसमें कुछ टर्म्स यूज होने वाले हैं, उनके बारे में भी एक जनरल सा आइडिया यहाँ पर हम ले लेते हैं। जैसे हम बात करेंगे इलेक्ट्रोड्स की, हम बात करेंगे इलेक्ट्रोड्स की कि इलेक्ट्रोड्स क्या होते हैं, ये इलेक्ट्रोड्स क्या चीज हुई। तो इलेक्ट्रोड्स होते हैं हमारे पास टर्मिनल्स। इलेक्ट्रोड्स क्या होती हैं? टर्मिनल्स होती हैं, जिनके थ्रू यहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी एंटर करती है या फिर बाहर निकलती है। तो इलेक्ट्रोड्स क्या हुए? इलेक्ट्रोड्स अगर मैं बोलूं, जैसे हमने बोला यहां पर एक इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड में हम क्या करेंगे, यहां पर से, यहां पर कोई वायर कनेक्ट रहेगी इलेक्ट्रोड पे, और इस इलेक्ट्रोड से या तो इस <clears throat> इलेक्ट्रिसिटी इधर एंटर कर रही होती है या फिर इस इलेक्ट्रोड के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से बाहर निकल रही होती है। तो इलेक्ट्रोड्स क्या हो गए? टर्मिनल्स हैं। इलेक्ट्रोड्स क्या है? टर्मिनल्स हैं जो क्या करते हैं यहाँ पर, जिनके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी या तो एंटर करती है या फिर आउट निकलती है, मतलब बाहर निकलती है। ठीक है, ये बात आप लोग समझ सकते हैं। इलेक्ट्रोड्स बेसिक सी चीज है, क्या है, जिनके थ्रू या तो इलेक्ट्रिसिटी एंटर करेगी या उनके थ्रू बाहर निकलेगी, उनको क्या कहा जाएगा, उन टर्मिनल्स को इलेक्ट्रोड कहा जाएगा। अब यहां पर बात आती है कि इलेक्ट्रोड्स बनाए कैसे जाते हैं। यहां पर बात क्या आती है कि इन इलेक्ट्रोड्स को बनाया कैसे जाता है। तो इनको बनाने के लिए क्या करते हैं, मेटल रॉड लेते हैं। यहां पर क्या लेते हैं, इलेक्ट्रोड बनाने के लिए क्या करते हैं, मेटल रॉड लिया जाता है और उस मेटल रॉड को उसी के सॉल्ट सॉल्यूशन में यहां पर डिप कर दिया जाता है। उस मेटल रॉड को उसी मेटल के सॉल्ट सॉल्यूशन में डिप कर दिया जाता है और वहां पर बन गया हमारे पास क्या, एक इलेक्ट्रोड। देखो जैसे मैं यहां पर आपसे क्या बात करने वाला हूं, एक हमने यहां पर जिंक लिया है, ठीक है, यहां पर इन चीजों को मत देखना एक्स्ट्रा, यहां पर बात करने वाले हम, ये हमारे पास जिंक रॉड है, ये क्या है, जिंक रॉड है, और यहां पर ये सॉल्यूशन भरा हुआ है उसका, इसमें क्या भरा हुआ है, यहां पर ये सॉल्यूशन भरा हुआ है उसके सॉल्ट का सॉल्यूशन। यहां पर बात करें जैसे Z N S O four, क्या भरा हुआ है, Z N S O four भरा हुआ है, उसका सॉल्ट सॉल्यूशन क्या है, Z N S O four aqueous solution, ठीक है, कैसा सॉल्यूशन है, एक्वस सॉल्यूशन है। उस एक्वस सॉल्यूशन में हमने क्या करा हुआ है डिप, यहां पर जिंक की रॉड डिप करी हुई है, तो ये क्या बन गया, ये एक इलेक्ट्रोड बना दिया हमने। क्या बना दिया है, इलेक्ट्रोड बना दिया है। इसी को हम हाफ सेल भी कहेंगे, इसी को क्या कहेंगे, हाफ सेल भी कहने वाले हैं। I hope ये चीज आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। इधर देखिए, जैसे मैं यहां पर बात कर रहा हूं, ये कॉपर की रॉड है, ये किसकी रॉड है, कॉपर की रॉड है। इस कॉपर की रॉड को हमने किसमें डिप किया हुआ है, इस कॉपर की रॉड को हमने कॉपर सल्फेट के एक्वा सॉल्यूशन में, C U S O four के एक्वा सॉल्यूशन में, यानी कि कॉपर सल्फेट क्या है, उस कॉपर का, कॉपर मेटल का एक सॉल्ट सॉल्यूशन है। उस कॉपर मेटल का क्या है, सॉल्ट सॉल्यूशन है। तो I hope आपको ये चीज समझ में आई होगी कि इलेक्ट्रोड किस तरीके से बनाए जाते हैं। इलेक्ट्रोड को बनाया जाता है मेटल की रॉड को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में डिसॉल्व करके, ठीक है, इतनी चीज आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है ना। तो यहां पर हमने बोला इलेक्ट्रोड क्या होता है, इलेक्ट्रोड टर्मिनल होता है जिसके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी एंटर करती है या फिर बाहर निकलती है। हमने बोला कैसे बनाया जाता है, तो मेटल की रॉड को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में डिप करा के बनाया जाता है, ये भी आप लोग समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, यहां पर आगे हमको क्या चीज पढ़ना है, एक टर्म यूज होगा यहां पर, कौन सा टर्म यूज होगा, electrode potential. Electrode potential term आपको देखने को मिलेगा। ये क्या होता है, तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आपके पास रहता है पोटेंशियल डिफरेंस। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल में डिफरेंस रहने वाला है। कहां पर, setup between metal rod and its salt solution. क्या हमने यहां पर देखा, क्या हमने यहां पर देखा कि हमने एक मेटल रॉड यहां पर डिप कराई हुई है, किसमें, उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में। ये मेटल रॉड हमने उसके सॉल्ट सॉल्यूशन में डिप कराई हुई है, तो इस मेटल रॉड के बीच में और इस सॉल्यूशन के बीच में, इस सॉल्यूशन और इस मेटल रॉड के बीच में यहाँ पर एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो जाता है। इस मेटल रॉड और इस सॉल्यूशन, उसका जो सॉल्यूशन बना हुआ है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या जनरेट हो जाता है, यहाँ पर एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो जाता है, जिस पोटेंशियल डिफरेंस को ही हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहेंगे। उसको ही हम क्या कहने वाले हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहने वाले हैं। वही चीज मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, potential difference setup between metal rod and its salt solution. क्या आप लोग इतना समझ पा रहे हैं? मुझे लगता है आप लोगों को ये चीजें समझ में आ रही होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, है उसको आने वाले लेक्चर में आप डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए हमारे पास एक बेसिक सा इंफॉर्मेशन, बेसिक सा इंट्रोडक्शन हमने Electrochemistry का यहाँ पर किया है। उसमें <coughs> और आगे जो डिटेल्स चीजें आने वाली हैं बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेंगी, आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग और अगर ऑफलाइन क्लासेस भी यहाँ पर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो हमारे पास यहाँ पर आपको पता है स्मार्ट क्लासरूम है, ऑनलाइन ऑफलाइन बोथ मोड में यहाँ पर क्लासेस चलते हैं। रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपको यूट्यूब पर अवेलेबल करा दी जाएंगी और यहाँ पर आपको फ्री क्लास नोट्स जो हम क्लास में यहाँ पर पढ़ते हैं उसके नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे पीडीएफ की फॉर्म्स में। आपके चैप्टर खत्म होने के बाद आपके यहाँ पर मॉक टेस्ट होते हैं और अगर फीस की बात करें <clears throat> तो आपका यहाँ पर थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर आपके पास फी रहने वाली है। मोस्ट अफोर्डेबल फीस आपके लिए रहेगी। थाउजेंड पर मंथ में आप यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें अवेल कर सकते हैं। अगर आपके जो भाई बहन लोग हैं, अगर वो नाइन्थ या टेंथ क्लास में हैं, नाइन्थ टेंथ क्लास में CBSE बोर्ड में हैं या फिर उत्तराखंड बोर्ड में है, तो आप Science या मैथ के लिए उनको ज्वाइन करवा सकते हैं। और अगर आप लोग इलेवंथ या ट्वेल्थ में हैं तो आप लोग इलेवंथ ट्वेल्थ में अगर Chemistry पढ़ना चाहते हैं, उत्तराखंड बोर्ड से हो चाहे CBSE बोर्ड से हो, चाहे आप यहाँ पर आईएससी बोर्ड से हो, तो आप यहाँ पर ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर इतनी सारी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए।